एक और सवाल देखते हैं ये देखें या ये देखें चलिए ये वाला सवाल और ये वाला सवाल सेम है इसमें थोड़ा 25% से बच्चे परिशान हो सकते हैं इसलिए मैं ये वाला कर देता हूँ दूसरा होमवग में मैं फॉर्मेट बना लेता हूँ आप भी बना लीजिए फॉर्मेट कर दो कर दो कर दो सबसे पहले current asset फिर current liability बॉक्स में बना देते हैं किच पिच नहीं है कुश्चन पढ़ के एक बर समराइज कर लेते हैं कहता है सर material 50 रुपीज का है direct labor आपका दे रखा है overhead देखो मजे की बाद कितने 40 तो आप overhead आपको 40 जरूर दिख रहा है लेकिन आपको consider करना होगा 30 का consider करना होगा total cost दे रखा है profit का कोई role ही नहीं है अभी selling price दे रखा है average raw material in stock मैं यहाँ लिखता जाता हूँ कह रहा है raw material को आपको average ली रखना होगा one month यानि एक महीने का average material working in progress half month तो WIP के लिए time दे दिया इसने one by two month credit allowed by supplier one month यानि creditor के लिए एक महीने तो आप देख रहे हैं सब कुछ मन्त में पहले week में कर लिया था month में ले लेंगे credit allowed to debtor one month सर डेटर को भी हम भी उधार देंगे तो उसके लिए भी हम कितना लेंगे one month average time lag payment of wages 10 days सर wages के लिए हम देंगे 10 दिन 10 day payment overhead 30 days तो सर overhead पूरा एक मही नहीं मान लो है कि नहीं 30 दिन बोल रहा है तो एक मही नहीं कहता है 25% जितना भी होगा ना 25% sales are on cash basis जितना भी हम sales करेंगे ना उसका 25% cash basis पे होगा यानि जो हमारा debtor है जो समान बेचेंगे allowed to debtor उसका 25% कह रहाए है cash balance expected to आपका एक लाख होगा finished goods जो lie in the warehouse for one month sir finished goods के लिए भी एक मही नहीं दे रखा है you are required prepare statement of working capital capital needed finance leave activity financial sorry cash capital needed to finance a level of activity 54,000 unit यानि 54,000 unit साल का बनाया जाएगा output होगा production is carried on evenly throughout the year wages overhead accrues similarly the same assumption if any clearly बोल्ड़ाइ सब कुछ विलकुल पूरे साल चलेगा जिस तरीके से wages overhead दे रखा है उसे के हिसाब से हमारा approval रहेगा question मैंने एक summarize कर दिया अब यहाँ पे बच्चों को बस 25% के अंदर कुछ points हो सकता है otherwise इसमें कुछ questions में ऐसा नहीं है कि आपको बहुत मुस्किल लगे तो सबसे पहले हम data को monthly convert कर दे क्योंकि 54,000 कह रहा है वो 54,000 पूरे साल का है divide 12 करोगे तो कितना हैंगे करो divide 4500 तो monthly data convert कर लिया 4500 हमारे लिए easiest हो जाएगा सबसे पहले raw material सर पैंतालिस सो एक महिने के raw material के लिए कितना समय है सर एक ही महिना है तो कुछ multiplier rate कर देंगे सीधा rate क्या है हमारा one month और into my rate कितने पचांस बताइए material कितना work in progress यहां लगेगा material labor and overhead material जो लगने वाला है 4500 महिने का और material work in progress कितना कह रहा है half महिने तो इसका भी हम क्या कर दें into में 0.5 कर दें तो automatic half हो जाएगा और rate इसका कितना है हमारा 50 labor में भी 4500 लगेंगे into में 0.5 और sir rate क्या है उसका labor का 20 रुपे लेकिन sir इसका भी क्या लगेगा 50% सवाल ने नहीं बोला लेकिन अजम्शन रखना पड़ेगा overhead भी क्या होगा sir 4500 into में 0.5 0.5 आधा महिने कर रहे हम into में overhead 40 का है लेकिन 10 तो depreciation है तो लोगे कितना 30 रुपे और इसका भी कितने ले लोगे हम निकाल लिए पहले का आगया पहले का एक लाख बारा हजार इसके बाद आप भी टोटल कर लीजे एक बार जितने बच्चे लाइव में फटा फट बोलते साथ डन टोटल एकदम बढ़िया है कितने बच्चे बढ़िया है झाल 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 पहले चाल झाल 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 साथ अधिए क्रसाण में फट बढ़िया है पहला पॉइंट डन हो गया, इसके बाद आ जाते हैं किस की पर सर्थ? पैनस्ज गुड्स सर 45 सो महिने का देख लेते हैं कितना रहेगा इधर लिखा था कहीं मैंने, एक महिने, कहता है वेरहाऊस फिनिस, एक महिने तो मल्टिप्लाइव हुन ही रहेगा अब सर यहाँ पर 100% सब कुछ होगा तो मैं सीधा 110 लेकिन depreciation नहीं लेना तो मैं यहाँ सीधा 100 ले लेता हूँ अब रह गया डेटर सर डेटर 1 मंत ही है और यह भी 100 ही आएगा लेकिन सवाल में कहता है 25% तो cash मिली जाता है अब को इसका मतलब डेटर जो बचेगा वो कितना बचेगा 75% इसके बाद cash का balance सवाल खुद ही कह रहा है कि cash का balance हमारे पास expected है एक लाट रुपे है इसका भी total करके बता दुआ यानि आगया हमारा gross working सर कितने आ गए इसका क्या आया तीन लाख 37,500 ठीक है टोटल कर लेंगे अभी अब आ जाते हैं किस पर material क्रेडिटर की बात कर रहे हैं तो सर 4500 और सवाल में कहता है क्रेडिटर भी एक महीने का है तो multiply लेबर कहता है 10 दिन ही होगा तो मैं इसको कर देता हूँ 10 बटे 30 क्योंकि यह 4500 जो है अच्छा पचास है इंटू बीच में लगना भूली है न वन इंटू भी है ठीक है तो आप ध्यान दीजिए लेबर पे लेबर जो है 4500 पूरे महीने का है 30 दिन का लेकिन 10 दिन का निकाला तो divide 30 किया मैंने इसको एक दिन का गया multiply मैंने क्या करा दस कर गया ठीक है और इंटू में rate कैसर लेबर का 20 30 अच्छा ना ओवर हेड ओवर हेड कितना है 4500 और ओवर हेड के बारे में क्या करा है एक महीने का है यह तो multiply 1 और multiply अब 40 ना करके कितना करेंगे 30 कितने हो गए एक लाग 35,000 यह आ गया टूटर liability तीन लाग उपर की जो basic फार्मिल्टीज है ना आप लिख लिए गाने तो मैं लिख देता हूँ क्लियर है ना यहां तक अब नेट निकाल देंगे नेट वर्किंग यह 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 A-B 891 minus आप एक बार क्यालेशन लाइव वाले बच्चहे सभी चेक कर देंगे अगर कोश्चन में गीवन ना हो तो रॉ मट्रियल 100 लेना है और लेबर और ओवरेड पिप बिल्कुल सही महें 50 परसंट लेना है कोश्चन बोलेगा तो उसके अकॉर्डिंग नहीं बोलेगा तो अल्वेस 50 लेना है डवलू आईपी में सरिफ डवलू आईपी की बात करा देखाना आगे क्या है टेक्समेन का ही हो गई है आरप रस्तों की न यह पिछले साल के है कौन सा एडिशन है 22 की पिछले साल के डेटर का कहता है सर हम उधार एक महीने का देंगे एक महीने के इसाफ से मैंने डेटर निकाल लिया 4501 और 100 रुपए कैसे आए सर हम डेटर में सारे कॉस्ट को एडिट करेंगे सारे cost को तो cost हमारा 110 का था 10 रुपे depreciation हटा दिया तो costing आई 100 की तो that's why मैंने यहाँ multiply किसे किया 100 से सवाल कहता है 25% of sales are on cash basis जो भी sale करेंगे वो 25% तो कैसी मिल जाएगा तो debtor बन गया हमारा यह अब कुछ बच्चे के mind में खयाल आ सकता है 25% cash में भी तो add करो जो आपको यह cash बताया जाता है उसके अंदर already added करके बताया जाता है आपको extra add नहीं करने की जोड़त है ठीक है तो sir आज हमने दो सवाल किये एक सवाल आपको दिया जाएगा यह आसान है थोड़ा उससे आप देखेंगे तो सब कुछ लगबग लगबग सेम है आसान है यहाँ पे तो आपका debtor वगएरा भी नहीं है आपको PDF जैसे मिलता रहा है उसी तेसा आप से class के notes के PDF आजाएगा और अगली class के अंदर हम आगे to be continue करें क्रेडिटर का कुछ नहीं करेंगे कर रहा है न क्रेडिटर का देखो क्रेडिटर यह रहा है यह क्रेडिटर ही तो है material का मतलब यहाँ मैं लिख देता हूँ सर क्रेडिटर में material का ही क्रेडिटर बना है ठीक है बिल्कुल debtor को cost पे लेना होगा question कहता है selling price पे दिखाओ तो selling price पे हम वैसे भी सवाल देख लेंगे तो comparison easy होगा ठीक है हाँ theory साथ के साथ लेके चलेंगे इसके अंदर तीन theory बनता है temporary working capital permanent working capital और एक fixed working capital तीन चार working capital आते हैं जिसको हम देखेंगे करते जाएंगे chapter के साथ साथ इसलिए मैं बहुत ज्यादा नहीं करा रहा मतलब थोड़ा मैंने रखा और उसी के according चलते जाएंगा इसके अंदर जितने बुक में कितने question है देखा आपने करीब 15-16-10 जो भी questions हो जाए 10-year के भी कुछ tough questions जो होगे और डेटी मैंने 10-year record किया लेकिन मुझे लगेगा भाई live class में यह तो discuss करना जरूरी है point का तो करूँआ मैं illustration, granded illustration की देरगी बन होता है 15 है न, आप 15 है और बाकि सारे होई जाएंगे पर, practical बहुत कमी होता है इसके अंदर illustration ही जादा रहता sir, theory 10-year वाली करवाओगे theory में अपने हिसाब से chapter wise कराएंगे फिर last में 10-year wise करेंगे ठेक है न, अभी chapter wise theory चलेगा 10-year जैसा नहीं इसके अंदर यह लेके चलेंगे इस chapter में से क्या theory है, पूरा theory ही पढ़ लेंगे ठीक है तो चलिए student अभी से आप एक तो press register और noting daily करेंगे देखिए first class है आप इसको छोड़ेंगे अभी class यह थोड़ा सा है noting हो जाएगा तो रह जाएगा वह noting अभी से लेके चलना है neat and clean question homework में दिया है वह भी कर लेना अगली class में doubt है तो अगली class में आपने पूछ लेना है सर इस question में यह नहीं हुआ तो मैं अगली class में पहले वह ही करा दूँआ क्योंकि आप एक बार एक हट्टा accumulate हो जाता है तो बाद में बहुत परिशानी होती है doubt यह रह गया वह रह गया ऐसा रह गया तो problem ग्रूप में आप देखेंगे तो एक application पर ग्रूप बना रखा है और WhatsApp का link बहुत जल्दी आ जाएगा आपके पास उसके अंदर थोड़ा सा मैं update कर रहे हैं अपने accordingly customize करवा रहे हैं question इसी sheet के अंदर एक ऐसा question है जो मैंने नहीं करा जब आपको यह sheet जाएगी तो पूरी sheet जाएगी तो यही question आपने homework में करना है एक question ही दिया है बाकी जब मैं ज़्यादा question दूँगा तो उसके इसाब से PDF बना के दूँगा एक question आपको मिल जाएगा और CC को करना है आपको और जिसके पास किताब है किताब के अंदर जिसने ले लिया हो second hand किताब के अंदर आपको मिल जाएगा यही दूसरा तीसरा question ही होगा यह RP रस्तोगी book है book में से मैं करवा रहा हूँ मैंने पहले ही बता दिया मैं इस book को follow करूँगा पूरे due के अंदर दो ही book एक ही book follow होता है इसमें RP रस्तोगी और एक DK goal है जो कि अब तो बंद हो गया लगबग लगबग नहीं आज activate कर देंगे मुझे नहीं पता था आज activate हो जाएगा जितने भी special batch का है आज मैं आपने सही बोला कि reply off है मैं आज activate हो जाएगा सुभे तक आप देखेंगे आपके activated होगा पूरा group ही है ठीक है management account पंदरा अठारा से start करेंगे पूरी RP रस्तों की PDF कहां से आएगी PDF तो जो question होता है मैं फटाफट फोटो खीचता हूँ यहां पे लगा के फिर मैं करा देता हूँ PDF नहीं होती मेरे पास book की आप बजार से खरी सकते हैं book अगर आपको कोई friend help कर रहा है available है तो वो आपके अपने sources के according होगा